है 6.4 बस लिखना बंद करें, मैं बताता हूं, पहले समझो फिर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। 6.3 एक्सरसाइज के लिए इसमें तीन सिमिलैरिटी के कंसेप्ट हैं। टॉपिक है criteria for similarity of triangle. किसी triangle की सिमिलैरिटी के लिए क्राइटेरिया देखो, हिंदी में समरूप, इंग्लिश में है सिमिलैरिटी। मैंने इसके पहले जब हम लोगों ने इसका इंट्रोडक्शन देखा था तब हमको एक टॉपिक मिला था सर्वांगसमता। सर्वांगसमता जिसको इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं कॉन्ग्रेंट। तो सर्वांगसमता के लिए हमको किन्हीं दो त्रिभुजों को जब सर्वांगसम या कॉन्ग्रेंट प्रूफ करना है तो दोनों triangle एक दूसरे के ऊपर पूरी तरीके से कैसे होना चाहिए, पूरे पूरे आना चाहिए। कहने का मतलब फिर से मैं कॉन्ग्रेंट के बारे में बता रहा हूं, एक triangle दूसरे के कॉन्ग्रेंट होगा जब आप इसको उठाओ इसके ऊपर रख दो तो इसके जितने एलिमेंट है, एलिमेंट मतलब अवयव, कितने एंगल, तीन एंगल, एक एंगल, दो एंगल, तीन एंगल, फर्स्ट सेकंड थर्ड, और इसमें भी कितने एंगल है, तीन एंगल। तो तीनों एंगल इस triangle के तीनों करस्पॉन्डिंग एंगल के इक्वल होना चाहिए और तीनों साइड इसकी तीनों साइड इसके इक्वल होना चाहिए। और एक वर्ड बोला था मैंने करस्पॉन्डिंग बोला था, अभी इसका इंट्रोडक्शन वाला पार्ट मैंने डाला यूट्यूब पर देख लेना। करस्पॉन्डिंग मतलब संगत। अगर ए बी सी और पी क्यू आर दो triangle, दोनों triangle अगर सर्वांगसम है, सर्वांगसम मतलब इंग्लिश में कॉन्ग्रेंट, तो इसका मतलब इसके करस्पॉन्डिंग पार्ट इक्वल है। करस्पॉन्डिंग पार्ट का मतलब अब जब हमने इसको triangle को उठाया इसके ऊपर रखा तो पूरी तरीके से ढक जाना चाहिए। तो ए बी किसके इक्वल है, पी क्यू के। ए सी किसके इक्वल है, पी आर के, और बी सी किसके इक्वल है, इसको बोलते हैं इसके करस्पॉन्डिंग ये है, इसके करस्पॉन्डिंग ये है और इसके करस्पॉन्डिंग संगत ये है। पी किसके संगत है, ए के। ए किसके संगत है, पी के। ए करस्पॉन्डिंग है पी, बी करस्पॉन्डिंग है क्यू, सी करस्पॉन्डिंग है आर। करस्पॉन्डिंग समझ में आया? अभी करस्पॉन्डिंग याद रखो, हमको पढ़ना है सिमिलैरिटी। सिमिलैरिटी के कंसेप्ट क्या है, टॉपिक लिखा हुआ है बुक में 6.4, उसमें लिखा है criteria for similarity of triangle. किसी दो त्रिभुजों को समरूप सिद्ध करना है तो उसकी क्या क्या कसौटी हो सकती है, तो कैसे सिमिलैरिटी होगा। देखो एक triangle अगर बड़ा है दूसरा छोटा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, किसमें, समरूप में, सिमिलैरिटी में। इसका साइन क्या है, एक triangle सिमिलर है किसके, दूसरे के, तो ये इसका साइन है। A B C P Q R. तो अब सुनना मैं क्या बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं कि ये वाला triangle इससे सिमिलर है, ये त्रिभुज इसके समरूप है। अगर ऐसा है तो क्या क्या चीज हो सकती है, इसमें होगा एंगल ए किसके बराबर होगा, क्योंकि ये इसके करस्पॉन्डिंग है। एंगल बी किसके इक्वल होगा और एंगल सी किसके इक्वल होगा? अगर सिमिलर है तो इसके तीनों करस्पॉन्डिंग एंगल संगत कोण बराबर होंगे और corresponding sides are in the same ratio, संगत भुजाएँ समान अनुपात में होगी। तो सेम रेशो का मतलब क्या होगा? A B by P Q और ए सी बाय, बहुत अच्छे, और बी सी बाय, ठीक। अब इस पर अलग-अलग नियम लग रहे हैं। इतना याद रखना कि जब दो त्रिभुज समरूप है तो संगत भुजाएँ समानुपातिक है और संगत कोण बराबर है। इसको मैंने बोला हिंदी में, इंग्लिश में when two triangles are similar their corresponding angles are equal and their corresponding sides are in the same ratio, और उसकी संगत भुजाएँ समान अनुपात में होगी। कोई डाउट है क्या? 6.4 बुक में चेक कर लेना। मैं थ्योरम पढ़ रहा हूँ 6.3, मिलाओ, थ्योरम समझ में आएगी, एक्सरसाइज समझ में आ जाएगी। एक्सरसाइज में कुछ नहीं है, हर क्वेश्चन में तीन में से एक थ्योरम लगी लगी है। 6.3 एक्सरसाइज, जैसे हमने 6.2 में देखा, थ्योरम नंबर 6.1, थ्योरम नंबर 6.2 जिसके समझ में आएगी वो पूरे क्वेश्चन। एक triangle के तीन एंगल, पहला थ्योरम है उसके नीचे लिखा हुआ है the criterion is referred to as the angle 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 criterion of similarity. अगर एक triangle के तीनों एंगल दूसरे triangle के ती-, बाकी क्वेश्चन में समझ में आएगा, बाकी जो मैं बोल रहा हूँ ना उसको ध्यान से सुनो। इस triangle के तीनों एंगल इसके तीनों एंगल के अगर इक्वल है वो क्वेश्चन से, तो हम कौन सा क्राइटेरियन लगा देंगे? Angle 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 A A A, कि इससे हमने इसको समरूप सिद्ध कर दिया। क्वेश्चन आएगा आप इसको समरूप सिद्ध करो और क्वेश्चन में कुछ चीजें लिखी होगी तो आप क्या रूल लगाओगे? तो पहले आप क्वेश्चन पढ़ोगे, चेक करोगे, तो उसमें दिया रहेगा सब कुछ। एक त्रिभुज के तीन कोण दूसरे त्रिभुज के तीन कोण के अगर इक्वल हुए तो कौन सा एंगल एंगल एंगल, इसके बीच में रिमार्क लिखा है नीचे साइड देखो, नीचे रिमार्क मिला है, हाँ वो रिमार्क भी लिख लेना है। थ्योरम नंबर इसके बाद कौन सी लिखने का कहा था मैंने? 6.4, सुने 6.4 सुने। If the two if in two triangle side of one triangle are proportional to the side of the other triangle then their corresponding angles are equal, hence the two triangle though, uh, the two triangles are similar. अब क्या बोल रहा है कि एक triangle में पूरी साइड्स अगर करस्पॉन्डिंग है एक दूसरे के, तब कौन सा क्राइटेरिया लग रहा है? साइड साइड साइड, भुजा भुजा भुजा। क्लियर? बस इससे ज्यादा नहीं देखिए, बाकी हम देख लेंगे आगे। अब अगला नेक्स्ट थ्योरम इसमें लिखा हुआ है 6.5, if one angle of triangle is equal to one angle of the other triangle and one including these angles are proportional, Then the two triangles are similar. कौन सी सिमिलरिटी? साइड एंगल साइड। कहने का मतलब इसको सुनो कि मान लेते हमने क्या किया, हमको जब साइड एंगल साइड की प्रॉपर्टी लगाना है तो सब कुछ क्वेश्चन में दिया होगा, इन दोनों साइड को प्रोपोर्शनल प्रूफ कर दिए, जैसे A B by P Q किसके, B C by Q R के, और ये कहाँ से आएगा, ये आएगा 6.12 से, ये 6.12 से, वो भी याद रखना है। और हमने बोल दिया एंगल बी किसके इक्वल है, एंगल क्यू के। दो त्रिभुजों में दो संगत भुजाएँ की युग्म परस्पर समानुपाती है या समान रेशियो में है, और उनके बीच का एक एंगल अगर, उनके बीच का एंगल अगर बराबर है तो कौन सा रूल लगाओगे, साइड एंगल साइड, दो साइड और उसके बीच का एंगल। कोई डाउट है इसमें? नहीं है। एक्सरसाइज पर आ जाओ डायरेक्ट और समझो, फिर क्वेश्चन में जो जो रूल्स लगेंगे उसको मैं और अच्छे से क्लियर कर दूँगा। समरूप समझ में आया, सिमिलर समझ में आया? इतना याद रखो, समरूप हिंदी में, इंग्लिश में सिमिलर। साइन इसका ये है 6.3 क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। देखो, state which pair of the triangle in figure 6.34 are similar, write the similarity criterion used by you for answering the question and also write the pair of similar triangle in the symbolic form. आपको इन सारे इसको देखकर बताना है कि कौन से त्रिभुज समरूप है और किस नियम से समरूप है, और आपको उसका चिन्ह भी लगाना है। समझ आया? समरूप मतलब सिमिलर। पहले इंग्लिश में पढ़ा ना मैंने, इंग्लिश में पढ़ा पहले, तो आपको पहले चेक करना है कि कौन से समरूप है मतलब सिमिलर है, और उसका साइन भी लगाना है। हिंदी में भी पढ़ दे रहा हूं एक बार, वर्ड टू वर्ड। क्वेश्चन है, बताइए कि आकृति छह दशमलव तीन चार में दिए त्रिभुजों के युग्म में से कौन सा युग्म समरूप है। उस समरूपता कसौटी को लिखिए जिसका प्रयोग आपने उत्तर देने में किया है, तथा साथ ही समरूप त्रिभुजों को सांकेतिक रूप में व्यक्त कीजिए। तो समरूप त्रिभुजों को कैसे व्यक्त करना है? सांकेतिक रूप में। सुनना भाई, बड़ा अच्छा है, समझ में आ जाएगा, यहां से समझ में आएगा तो बनेगा। 6.3 क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, और फर्स्ट का फर्स्ट, फर्स्ट का फर्स्ट डायग्राम बना हुआ है, ये triangle बनाए ए बी सी, और इधर बनाए पी क्यू आर, सब कुछ इसमें दिया है। यहां पर एंगल कितने डिग्री? 80, ये डिग्री, ये एंगल कितना, ये वाला 40। अच्छा, यहां पर लॉजिक एक ये भी है कि अगर उसने ऐसा बनाकर दिया है तो आपको पहले एंगल का सम करना है, पहले एंगल का सम करके चेक करना है। 80 40 120 और 60 180। We know that the sum of all three interior angle in triangle equal 180। हम जानते हैं त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है। अब हमको बताना है कि इसमें आपने कौन सी कसौटी लगाई है, कौन सी सिमिलैरिटी का सिमिलैरिटी, कौन सी सिमिलैरिटी लगाई है, बताओ। एंगल ए कितना, किसके इक्वल? और दोनों कितने आ गए? कहने का सेंस ये इसका करस्पॉन्डिंग है। बी किसके इक्वल? दोनों कितने? बहुत अच्छे। एंगल सी किसके इक्वल? कितने हैं दोनों? अब आप ऐसा बोल सकते हो ना कि triangle A B C similar है किसके? Triangle पी क्यू आर के। ध्यान कैसे रखोगे? पी इधर अगर ए पहले लिखा है तो इधर भी पी पहले लिखा होना चाहिए, जो बराबर है। इधर आपने बी लिखा है तो इधर क्या लिखा होना चाहिए? क्यू। इधर सी लिखा है तो इधर क्या आ रहा है? तो दोनों सिमिलर बता दिए हमने, क्योंकि हमने यहाँ पर तीन चीजें बता दी, बट कौन सा क्राइटेरिया लगाया है, कौन सी कसौटी लगाई है, क्या बताओगे? यहाँ बताओ। एंगल एंगल एंगल। अगर एक त्रिभुज के तीन कोण, एक त्रिभुज के तीन कोण दूसरे त्रिभुज के तीन कोण के संगत कोणों के अगर बराबर है तो कौन सा प्रतिबंध लगेगा? एंगल एंगल एंगल। इंग्लिश में टू triangle में थ्री एंगल इस triangle के करस्पॉन्डिंग तीनों एंगल, थ्री एंगल इस triangle के अगर इक्वल हो तो कौन सा क्राइटेरिया लग रहा है? ज्यादा कठिन है क्या? समझ आया? और इसी में से ज्यादातर इसी में से क्वेश्चन पूछता है। सेकंड चेक करें, इसी का सेकंड ए बी सी, और इसमें कितना दिया है? ए बी सी, ये कितना दिया है? टू, टू पॉइंट, यहां पर ये थोड़ा बड़ा है, P, P Q R, P Q R, ये कितना दिया है? सिक्स, ये कितना दिया है और ये कितना दिया है? अब एक चीज बताएं, मैं बोल रहा हूं कि अगर ऐसा कि ऐसा लिखा है तो जरूरी नहीं कि आप ऐसे कि ऐसा देखो, हो सकता है कि ऐसा हो जाता, कैसा हो जाता कि फोर्टी यहां लिखा होता और सिक्सटी यहां लिखा होता, तो आप किसको किसके करस्पॉन्डिंग बोलते? सी को पी के घुमाते ऐसा। तो यहां पर भी वही स्थिति है। अब यहां पर आपको चेक करना है कि कौन किसके करस्पॉन्डिंग लिखा होगा, ठीक है। मतलब करस्पॉन्डिंग अगर नहीं बना होगा तो करस्पॉन्डिंग संगत बनाना पड़ेगा सेम रेशो में। जरूरी नहीं कि हर हर बार आपको सीधा सीधा जैसे यहां दिया था, हर बार सीधा सीधा नहीं देगा। जैसे ये वाला क्वेश्चन सोचो, सेम रेशो में बनाना है हमको सबको, और सेम रेशो में बनाने के लिए क्या कर सकते हैं? सेम रेशो में बनाने के लिए देखो मैं बताता हूं, मैं लिख रहा हूं डायरेक्ट, तुम लोग भी समझना। ए बी, क्योंकि मेरे को दिख रहा है सब, ए बी बाय क्या लिख दूं? A B by Q R, ठीक, equal A C by P Q, same ratio इसको बोलते हैं, समान अनुपात। और बताएं, एक और बचा है, बी सी बाय, सबके सम सेम रेशो में है, अभी चेक कहां किया, अब करते ना। ए बी कितना? टू, क्यू आर कितना, ए सी कितना, पी क्यू कितना, बी सी कितना और क्यू आर कितना।
कैंसिल करो टू से टू से थ्री से टू पॉइंट फाइव से, सब कितना आया? वन बाई टू। क्या बोलोगे? A B by Q R equal A C by P Q equal B C by P R equal कितना आया? इसको बोलते हैं corresponding sides are in the same ratio. संगत भुजाएँ समान अनुपात में, सबका अनुपात, सबका ratio one by two, one by two, one by two, one by two. तो यहाँ पर कौन सा क्राइटेरिया लगेगा? लेकिन यहाँ पर हम बताएँगे भी, क्या बताएँगे? triangle. कौन सा triangle? नाम देखो, हमने यहाँ से ए बी साइड लिए और यहाँ से साइड कौन सी लिए? क्यू आर। तो हमको क्या करना पड़ेगा? इसको ऐसा करना पड़ेगा। कहने का मतलब यहाँ पर क्या बनाए? पी, ठीक, यहाँ पर आर और यहाँ पर क्या बनाएँगे? क्यू। अब सीधा सीधा करस्पॉन्डिंग दिख रहा है, ये सिक्स है और ये कितना है? फाइव है और ये कितना है? फोर। अब ये इसके करस्पॉन्डिंग हुआ सेम सेम, ये इसके इधर साइड है, ये इसके नीचे है, ये इसके इधर है। तो triangle P B C, sorry A B C, A B C similar है किसके triangle? Q R P, Q R P. क्या यहाँ पर क्यू आर पी दिया था क्या? हमने इधर से नाम लिखना था, बना ऐसे रहने देना क्यू आर पी। कौन सा क्राइटेरिया लगा है? साइड साइड साइड। किसी को कोई डाउट है क्या यहाँ? समझ आया? हमने क्या किया, क्योंकि हमने बेस यहाँ से फोर और ये इधर का मिल रहा था तो उसको जमा लेते, नाम ऐसा पढ़ सकते कि A B C Q R P, तो ए बी क्यू आर के साथ साथ आ जाएगा। ए बी का किससे रिलेशन आएगा? ए बी का रिलेशन किससे आएगा? क्यू आर के। शुरू के दो का रिलेशन दूसरे वाले triangle के शुरू के दो से। बताओ बी सी किससे? पी आर, बी सी किससे? पी आर, और ए सी किससे? ए सी किससे? पी क्यू। समझ आया? तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग की भी इक्वल होना चाहिए सीक्वेंस है, तब हम उसका सही सही नाम बता सकते हैं। अभी कोई डाउट इसमें? थर्ड समझो इसको, L M P two point seven three two ये दिया हुआ है, D E F four six five. अब तुमको ऐसे जमाना है उसको कि आप उसकी साइड को प्रोपोर्शनल कर सको। दो triangle सिमिलर होते, दो त्रिभुज समरूप होते, जब दोनों त्रिभुज के संगत कोण बराबर और संगत भुजाएँ समानुपाती, Corresponding angles are equal and corresponding sides are in the same ratio. तो सेम रेशियो बनाओ, जैसे टू के नीचे अगर फाइव लिखा हमने तो टू से फाइव को कितने टाइम कैंसिल करोगे? छोड़ो। एमपी के नीचे हमने अगर डीई लिखा है तो टू से फोर कितने टाइम कैंसिल, थ्री से सिक्स कितने टाइम कैंसिल, लेकिन टू पॉइंट सेवन से फाइव कैंसिल होगा क्या? तो हम पहले उसका रेशियो बनाते, चूँकि MP by MP by DE, मैंने बोला जमा सकते हैं हम लोग, ठीक है, जमा सकते। तो एमपी के लिए कितना दिख रहा था और डी के लिए कितना दिख रहा था। सेकंड हम जमा रहे थ्री और सिक्स को देखकर, तो ये है हमारे पास एलपी बाय डीएफ, ये है हमारे पास थ्री बाय सिक्स, कहने का मतलब वन बाय टू, कहने का मतलब वन बाय टू, ये भी वन बाय टू आया, ये भी वन बाय टू, बचा कौन है, बचा है L M, L M by आखिर आखिरी में कौन बच रहा है, ई एफ, तो एल एम कितना है टू पॉइंट सेवन और ई एफ कितना है फाइव। क्या टू पॉइंट सेवन से फाइव कैंसिल हो रहा, नहीं हो रहा, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे कि M P by D E equal किसके, L P by D F, but L P by D F does not equal किसके, L M by E F. मैंने क्या बोला था, त्रिभुज की तीनों भुजाएँ समान अनुपात में होना चाहिए, three sides are in the same ratio, corresponding sides are in the same ratio का मतलब ये अगर वन बाई टू आया तो ये भी कितना आना चाहिए था और ये भी कितना आना चाहिए था, ये कितना आया, ये कितना आया, ये आया क्या वन बाई टू, नहीं, ये आया two point seven by five. क्या बोलोगे, triangle, कुछ भी नाम लिख दो, M L P similar is not similar to DEF, DEF लिख सकते हो, जब है नहीं तो कुछ भी लिख दो आगे पीछे, है नहीं तो आगे पीछे बता सकते हो ना। मतलब त्रिभुज एम एल पी समरूप नहीं है त्रिभुज डी ई एफ के। बताओ इसमें कोई डाउट है? नो सर। चलिए फोर्थ क्वेश्चन, इनको ऐसे ही करना है भाई। हाँ फोर्थ क्वेश्चन में यहां पर बना है forty degree two point five M N L और यहां पर आया सॉरी सेवेंटी है, सेवेंटी है और यहां पर क्या है फाइव, यहां कितना है कुछ नहीं, ये पी क्यू आर, यहां पर है सेवेंटी, यहां पर है फाइव, यहां पर कितना है सेम रेशियो में बनाना है, दिख रहा है कि टू पॉइंट फाइव के नीचे किसको लिख दो वन बाई टू और फाइव के नीचे किसको लिख दो टेन, वन बाई टू और बीच का एक एंगल ये वाला किसके इक्वल, इसको थोड़ा घुमा कर लिख दे क्या, इसको थोड़ा घुमा कर लिख दे, कैसे घुमा कर लिखोगे ध्यान से देखना, सुनना और ध्यान से। ये पकड़ा पी क्यू ये साइड और इसको यहीं रहने दिया, इसको उठा के ऐसा ला दिया और ऐसा सरका दिया, पी आर क्यू, तो ये कितना है, क्यू कितना है seventy, Q R, Q R कितना टेन, और एम एन कितना, सॉरी पी क्यू कितना फाइव हो गया। तो इसके रेशो में कौन है, ये, इसके रेशो में ये आ जाएगा, और ये वाला एंगल इसके करस्पॉन्डिंग संगत बराबर हो जाएगा। तो यहां पर हम कितनी चीजें बताएंगे, तीन चीजें, सुनना क्या क्या बताएंगे। ये आ जाएगा M N by P Q equal two point five by five, और यहां लिख रहा हूं M L by M L by, ये इससे देखना, इससे देखना है, M L by Q R, M N को किसके देखा, पी क्यू। और बताओ ये है हमारे पास फाइव बाय टेन, और एंगल एम इक्वल एंगल, अच्छा ये भी कितना आएगा वन बाई टू, ये भी कितना आएगा। हमने एक क्राइटेरिया देखा है, एक triangle में दो साइड और उनके बीच का एक एंगल, अगर एंगल इक्वल है और दोनों साइड करस्पॉन्डिंग है तो दोनों triangle कैसे होंगे, सिमिलर। कौन सा क्राइटेरिया, साइड एंगल, तो साइड और एंगल, दोनों साइड और उसके बीच का एंगल, ठीक है। इसकी जरूरत नहीं, मत लिखना, इसको मिटा दे रहा हूं, ये हमारे लिए काम का है। तो यहां पर हम क्या बोलेंगे, M N by P Q किसके equal, M L by Q R, ये भी कितना, ये भी कितना, और एंगल एम किसके इक्वल है, एंगल। अब तुम लोगों को नाम सेम लिखना है तो नाम इस यहां से चालू हो जाओ, N M L, triangle N M L. अब बताओ एन एम के नीचे क्या आना चाहिए, तो यहां पर सिमिलर है किसके, एन एम के नीचे पी क्यू आना चाहिए, ये हो जाएगा पी क्यू, एल बचा है और इधर क्या बचा है आर, तो बताओ एम एल, एम एल उसके नीचे कौन, क्यू आर, तो दोनों triangle कैसे सिमिलर है, सिमिलर मतलब समरूप है, कौन से रूल से, साइड। समझ में आया क्या किया, उसको इसके जैसे बनाने के लिए इसको ऐसा पकड़ के ऐसा नीचे रख के फिर से बना दे।